मित्रों नमस्कार, हाजिर है फिर से आपके साथ हिंदी के प्रश्नों के लेकर। मित्रों आज हम उत्तर प्रदेश जो है UPSSSC जेल वार्डर परीक्षा 2021 में जो हुआ है उसी का पेपर एनालिसिस कराने वाले हैं। मित्रों बहुत ही अच्छे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बहुत ध्यान से इसको पढ़िएगा और नोट भी करिएगा। अगर आप कोई प्रश्न नया लगे तो इसको नोट जरूर करिएगा। तो चलिए प्रश्न को डिस्कस करते हैं। प्रश्न नंबर एक है साथियों, निम्नलिखित व्यंजनों में नासिक के व्यंजन है। इस व्यंजन में नासिक कौन सा है? तो नासिक के हम आपको बताएं कि ऐसे नाक पकड़िए और बोलिए इगड्डम इगड्डम, ठीक। नासिक मतलब जो ना बोलने पर नाक में आए या नाक का ज्यादा प्रयोग हो, नाक से हवा ज्यादा निकले, वही नासिक कहलाता है। तो ये नासिक कौन कौन से होते हैं? ये होते हैं नासिक के होते हैं, ये इया होता है और एक होता है ङा और ड़ा ना और मा, ये होते हैं, ठीक। ये होते हैं नासिक। तो इसमें कौन सा है? ऑप्शन ए ना जो है यही इसमें नासिक हो जाएगा। जब ना बोलते हैं आप तो ज्यादा हवा नाक से निकलता है, ना ना करके, ये नासिक है, ठीक। इसको आप नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है साथियों, श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, सब शोक अपना भूलकर करतल युगल मलने लगे, संसार देखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े, करते हुए यह घोषणा वे हो गए उठ के खड़े। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा रस है? तो इस पंक्तियों को जब आप पढ़ेंगे तो इसमें पहले ही दे दिया है क्रोध, ठीक, पहचान दे दिया है। अगर आपको पहचानना आता होगा तो आप आसानी से पहचान लेंगे। ये क्रोध किस रस का अस्थायी भाव है साथियों? ये रौद्र रस का अस्थायी भाव है। किसका है? ये श्रृंगार ऐसे लिखा जाएगा, ठीक। क्रोध रौद्र रस का अस्थायी भाव है, तो ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा मित्रों, ठीक। अगला प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित में असत्य की पहचान कीजिए। इसमें असत्य बताना है कौन सा है। ये व्यंजन से प्रश्न है तो इसमें कौन सा है? ऑप्शन ए है व्यंजन वर्गों के तीसरे, चौथे और पांचवें व्यंजन सघोष होते हैं। तो व्यंजन वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा सघोष होता है ना, ये सही है बिल्कुल। और <clears throat> व्यंजन वर्गों के पहले और दूसरे व्यंजन अघोष होते हैं। जब तीसरा, चौथा और पांचवा सघोष हो गया तो जायज सी बात है पहला और दूसरा क्या हो जाएगा? अघोष हो जाएगा, ये भी सही है। और क्या है? समस्त स्वर ध्वनियां, समस्त स्वर ध्वनियां, स्वर कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं मित्रों। तो समस्त स्वर ध्वनियां क्या होती हैं? घोष होती है। घोष मतलब जिसमें घर्षण होता है, जिसको आप बोलेंगे तो घर्षण होगा। और आघोष हो, क्या होता है? जिसमें घर्षण नहीं होता है बोलने पर, ठीक। तो ये भी सही हो जाएगा। और ऑप्शन डी है सभी विसर्ग सघोष होते हैं, जो कि गलत है, ठीक। तो इसमें असत्य पूछा गया है तो इसमें ऑप्शन डी जो है ये बिल्कुल गलत है।
अगला प्रश्न है साथियों, क्रिया का मूल रूप क्या कहलाता है? क्रिया का मूल रूप क्या कहलाता है? क्रिया किससे बनता है? जैसे धातु होता है पढ़, पढ़ होता है और इसमें आप ना लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं? ना, तो क्या बन जाता है? पढ़ना बन जाता है। अगर पढ़ना बन गया, किसी धातु के पीछे या आखिरी में या ना लगा होता है तो वही क्रिया कहलाती है मित्रों। खेलना, दौड़ना, खाना पीना, ठीक, सोना, तो जब उसके पीछे ना लग जाता है धातु के पीछे तो क्रिया बनती है। तो इसमें एक पूछा गया है क्रिया का मूल रूप क्या होता है, तो क्रिया का मूल रूप ये जो पढ़ है ये क्या कहलाएगा? ये धातु कहलाएगा मित्रों। क्या कहलाएगा? धातु कहलाएगा। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, सुरेंद्र वर्मा को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया? सुरेंद्र वर्मा को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया? इनमें से आप बताइए कि किस वर्ष इनको प्रदान किया गया। तो सुरेंद्र वर्मा को साहित्य अकादमी पुरस्कार मित्रों इनको उन्नीस सौ छियानवे में प्रदान किया गया। कब प्रदान किया गया? उन्नीस सौ छियानवे में। और किस कृति के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया? मुझे चांद चाहिए। देख रहे हैं भैया, इनको क्या चाहिए? चांद चाहिए, मुझे चांद चाहिए। अब कि, पता नहीं किसके लिए मांग रहे हैं, हो सकता है इनकी चांदनी ने कहा हो कि चांद लेकर आइए, इसलिए इनकी डिमांड है कि मुझे चांद चाहिए। इनकी कृति है मुझे चांद चाहिए, इसी के लिए इन्हें उन्नीस सौ छियानवे में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से उसी समय का, उसी समय का को व्यक्त करने वाला कौन सा एक शब्द है? इनमें से कौन सा शब्द है जो व्यक्त करेगा कि उसी समय? तो ऑप्शन ए है तत्सम, ऑप्शन बी है तुरंत, ऑप्शन सी है तत्कालीन, ऑप्शन डी है तत्काल। तो उसी समय की बात जब आप कहते हैं तो उसका मतलब क्या होता है? तत्कालीन। ठीक, उसी समय की बात मतलब तत्कालीन। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए। ऑप्शन, ऑप्शन ए है मित्रों, श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं। तो अनेकों का बहुवचन, ये पहली बात तो अनेकों सही नहीं होता है, अनेक जो होता है ये हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होता है और उसको अगर अनेकों लिख देंगे तो यही गलत हो जाएगा। तो इसमें शुद्ध बताना है तो शुद्ध कौन सा हो जाएगा? श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसको हमेशा याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। ये अनेक जो होता है हमेशा बहुवचन में ही रहता है, इसका बहुवचन अनेकों नहीं होता है, अनेक का बहुवचन अनेक ही होता है। ठीक, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, आजकल के नौजवानों ने बुजुर्गों की खराब कर रखी है।
आजकल के नौजवानों ने बुजुर्गों की क्या खराब कर रखी है। तो ये इस हिसाब से कहा गया है, मान लीजिए कि जैसे आप, आप हो और आपके पिताजी बूढ़े हो और आप ना कमा खा रहे हो, कुछ अच्छे से ना कर रहे हो, तो उनका क्या खराब हो जाएगा, इसमें से आप बताइए। ऑप्शन ए है मिट्टी, ऑप्शन बी है बालू, ऑप्शन सी है सूरत, ऑप्शन डी है दिमाग। तो उनका दिमाग नहीं खराब होता है, जैसे वो बूढ़े हैं तो कुछ दिन बाद उनकी आखिरी विदाई होगी तो उनकी मिट्टी खराब हो जाएगी। जब आप अच्छे काम नहीं करेंगे तो आपके जो हैं बूढ़े दादा दादी या कोई भी है जो आपके संरक्षक है, तो उनके क्या होगा, लोग कहेंगे कि इनका सब कुछ बिगड़ गया, इनका मिट्टी खराब हो गया, ठीक। तो ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, कृत प्रत्ययों के संयोग से बनने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? कृत प्रत्ययों के संयोग से बनने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है सकर्मक, ऑप्शन बी है पूर्वकालिक, ऑप्शन सी है कृदंत, ऑप्शन डी है नाम धातु। तो नाम धातु किन्हें कहते हैं? जैसे बात से बतियाना, बात से बतियाना, बतियाना, ठीक, और लात से लतियाना, लतियाना। तो जिसमें याना वाना आना आए वो नाम धातु क्रिया होता है। हाथ से हथियाना, बात से बतियाना, लात से लतियाना, ठीक। तो इसमें याना वाना आए क्या होता है? नाम धातु क्रिया होता है। और जिस जो ये पूर्वकालिक क्रिया के बारे में आपको बताएं, जैसे नहाकर खाकर, जैसे कोई काम हो कि वह नहाकर सो गया या वह नहाकर खाने गया, तो जिसमें नहाकर खाकर ये शब्द आए तो वो होती है पूर्वकालिक क्रिया। और कृत प्रत्यय के संयोग से क्या बनती है? ये कृदंत प्रत्यय बनता है। कृत प्रत्यय से बनने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? कृदंत कहते हैं। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, चैन की बंसी बजाना मुहावरे का सही अर्थ होगा। तो चैन की बंसी बजाना ये पांचवी क्लास में बहुत पढ़ाया जाता था, हमें थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, बहुत ये ये मुहावरा बहुत पढ़ाया गया है, ये तो ऐसे ही याद होना चाहिए। तो इसमें क्या होगा? सुख से रहना, ऑप्शन बी है धीरे धीरे काम करना, ऑप्शन सी है बात पर अड़े रहना, ऑप्शन डी है प्रतीक्षा करना। तो प्रतीक्षा और प्रतीक्षा मत करिएगा किसी का, काहे कि कोई आता नहीं समय पे, ठीक। तो चैन की बंसी बजाना मतलब अमन चैन या सुख से रहना, क्या होगा? सुख से रहना, एकदम समृद्धि से काम करना अपना। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित कौन सा विकल्प विराम भेद और उसके चिन्ह को सुमेलित नहीं करता है? इसमें बताना है कौन सा विराम चिन्ह जो है सही नहीं है। तो पूर्ण विराम का बिल्कुल ये सही है, ऐसे ही होता है, और अल्प विराम ये भी सही है, लेकिन योजक का जो होता है, योजक का ये जो बिंदी रखा गया है ये अंग्रेजी का पूर्ण विराम है। क्या है? अंग्रेजी का पूर्ण विराम है।
अंग्रेजी का ये पूर्ण विराम है और योजक का चिन्ह ऐसे होता है, ठीक, और उद्धरण चिन्ह भी ऐसे होता है। तो इसमें अलग क्या हो गया, ये योजक चिन्ह जो है ये गलत लिखा गया था, ठीक, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शब्द और उन, उनके अनेकार्थी शब्दों की सही जोड़ी नहीं है? इसमें से कौन सा अनेकार्थी शब्दों की जोड़ी सही नहीं है? तो अंक का मतलब चिन्ह भी होता है, भाग भी होता है, अंक का मतलब गोंद होता है, अंक का मतलब संख्या होता है, अंक का मतलब नाटक का एक अंक होता है या एक अध्याय होता है, ठीक। और कोट का मतलब होता है किला और एक प्रकार का वस्त्र जो कोट पैंट आप धारण करते हैं, पहनते हैं, वो होता है। और बलि का मतलब होता है उपहार और कर, ये आप हिस्ट्री में पढ़े होंगे कि बलि का मतलब एक उपहार देना होता है या कर देना होता है। तो इसमें जो सर होगा, सर का सर का तो तालाब होता है, लेकिन ये श्रद्धेय नहीं होता है, ठीक। तो ऑप्शन डी इसमें जो है सही जोड़ी नहीं है। अगला प्रश्न है मित्रों, व्याल, उरग, पन्नग निम्नलिखित में से किसके पर्यायवाची शब्द हैं? व्याल, उरग, पन्नग ये सब किसके पर्यायवाची हैं साथियों? ये है सर्प के पर्यायवाची है। किसके पर्यायवाची है? सर्प के पर्यायवाची है। और भौरे का क्या होता है? अली होता है, अली होता है, मधुकर होता है, मधुकर। और क्या होता है? द्विरेफ होता है इसका, द्विरेफ, ठीक। भौरे का पर्यायवाची क्या होता है? अली, मधुकर, द्विरेफ। और हाथी का क्या होता है? हस्ती होता है, हस्ती होता है, गज होता है, ठीक। तो इसमें व्याल, उरग, पन्नग किसका पर्यायवाची हो जाएगा? ये सर्प का होगा। ऑप्शन डी इसमें सही हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए। इसमें सही वाक्य पहचानना है। ऑप्शन ए है मित्रों, वे धीमी स्वर बोला। ऑप्शन बी है वह धीमे स्वर में बोले। ऑप्शन सी है वह धीमे स्वर में बोला। और ऑप्शन डी है वे धीमी स्वर में बोला। तो इसमें सही कौन सा हो जाएगा? वह धीमे स्वर में बोला, ये जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही और सटीक उत्तर हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, अमृतलाल नागर, ये नागर है, अमृतलाल नागर के उपन्यास मानस का हंस की कथा वस्तु है। अमृतलाल नागर के उपन्यास का मानस का हंस की कथा वस्तु क्या है? इसको हम टॉपिक वाइज जब आपको पढ़ाए हैं रचनाओं की, तो उसकी चार पांच वीडियो बनी है। अगर आप पहली बार क्लास देख रहे हो तो आप जाके उसको रिवाइज करके प्लेलिस्ट में देखिएगा। ये सब हमने पढ़ाया है जो पूछे गए प्रश्न थे और दोबारा भी इसको पढ़ा दे रहे हैं। तो अमृतलाल नागर का उपन्यास मानस का हंस, इसकी कथा वस्तु क्या है मित्रों? ये है तुलसी का मानसिक विकास, इसमें जो है यही इसका कथा वस्तु है, तुलसी का मानसिक विकास।
अगला प्रश्न है साथियों, जो भेदा ना जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। जो भेदा ना जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो ऑप्शन ए है सर्वशक्तिमान, ऑप्शन बी है लौह पुरुष, ऑप्शन सी है अभेद्य, ऑप्शन डी है दुर्भेद्य। तो जो भेदा ना जा सके उसे क्या कहते हैं? अभेद्य कहते हैं। ठीक, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों। और जो बहुत शक्तिशाली होता है, सबसे बलशाली होता है, उसको सर्वशक्तिमान कहते हैं। अगला प्रश्न मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प वाक्यांश और उनके लिए एक शब्द की सही जोड़ी नहीं है? ये जहां कहीं भी आ जाए इस पे जरूर ध्यान दिया करिए, नहीं तो हम सही जोड़ी है पढ़ के निकल जाते हैं और गलत हो जाता है, और बाहर निकलते हैं तो कहते हैं ओ my God ये तो क्वेश्चन ही गलत हो गया। हम्म तो ऑप्शन ए है जो बहुत बोलता हो उसको क्या कहते हैं? वाचाल कहते हैं। और जो कुछ नहीं जानता उसको अज्ञ कहते हैं। बिल्कुल कहते हैं अज्ञ का अज्ञ बराबर होता है अज्ञानी। अगर आपको कंफ्यूजन लगे तो इसको जान लीजिए, अज्ञ बराबर होता है अज्ञानी के, मतलब ना कुछ जानने वाला। और इसका विलोम क्या होता है? अज्ञ का विज्ञ होता है। विज्ञ मतलब विज्ञानी या ज्ञानी। ठीक, तो इसको भी क्लियर करिएगा। जो मापा ना जा सके उसको क्या कहते हैं? अपरिमेय, जिसको मापा नहीं जा सकता। और ऑप्शन डी है जो अनुकरण करने योग्य हो, जो अनुकरण करने योग्य होता है उसको अनुकरणीय बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या दिया गया है? विश्वसनीय। तो इसमें यही जो है सुमेलित नहीं है, सही जोड़ी नहीं है। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, यहाँ पढ़ा नहीं जाता, यहाँ पढ़ा नहीं जाता वाक्य में कौन सा वाच्य प्रयुक्त हुआ है? तो वाच्य कितने प्रकार के होते हैं साथियों? वाच्य तीन प्रकार के होते हैं। ये कर्मवाच्य, कर्त, भाववाच्य और कर्तवाच्य। ये कोई भाव, कोई वाच्य नहीं होता है जो अवधिवाच्य लिखा है। तो जब ना की भाव, जब किसी वाक्य में ना की भाव की यहाँ पढ़ा नहीं जा सकता है तो यहाँ पर भाववाच्य होगा साथियों। कैसा वाच्य होगा? भाववाच्य होगा। और जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है वहां कर्मवाच्य होता है। और जहां पर भाव की जैसे यहाँ नहीं आ जाता है, भाव में अक्सर ना ही आता है, नहीं आता है तो उससे भाव क्लियर हो जाता है। ठीक, और जहां पर कर्म की प्रधानता होती है वहां पर कर्मवाच्य होता है साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, राजेश जोशी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ? राजेश जोशी को किस साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए प्राप्त हुआ? ऑप्शन ए है मित्रों दो पंक्तियों के बीच, ऑप्शन बी है नेपथ्य में हंसी, ऑप्शन सी है मिट्टी का चेहरा, ऑप्शन डी है एक दिन बो, बोलेंगे पेड़। तो ये नेपथ्य जो होता है, ये नेपथ्य किसे कहते हैं? पर्दे के पीछे का स्थान जो होता है, पर्दे के पीछे।
पर्दे के पीछे का स्थान को क्या कहते हैं? नेपथ्य कहते हैं। पर्दे के पीछे के स्थान को क्या कहते हैं? नेपथ्य कहते हैं। और राजेश जोशी को जिसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है वो है रचना इनकी दो पंक्तियों के बीच। क्या है? दो पंक्तियों के बीच। ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, भोर विहान निशांत निम्नलिखित में से किसके पर्यायवाची है? भोर विहान निशांत इनमें से किसके पर्यायवाची है? ऑप्शन ए है दिन, ऑप्शन बी है शाम, ऑप्शन सी है प्रभात, ऑप्शन डी है संध्या। तो भोर तो भोर यही आप देखकर इसको पहचान सकते हैं, अगर इसको ना जाने तो निशांत का मतलब क्या होता है? निशा का अंत, निशा का अंत। निशांत का अर्थ मतलब क्या होगा? निशा का अंत मतलब सुबह होगा ना, या भोर। तो ये किसके पर्यायवाची है? ये प्रभात या सुबह के पर्यायवाची है, ठीक। बिहान, भोर, निशांत ये सब प्रभात के पर्यायवाची है, तो ऑप्शन सी इसमें सही हो जाएगा। और दिन का पर्यायवाची का क्या होता है? दिन, दिवा, वासर, वाहन, ये सब दिन के पर्यायवाची होते हैं। और संध्या का संध्या, गोधूल और शाम संध्या, तो ये समानार्थी दोनों है, तो इसमें संध्या का पर्यायवाची आप जानते हैं। अगला प्रश्न मित्रों, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? इसमें कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है बताना है। ऑप्शन ए है साथियों, अनुप्रास समान व्यंजनों की आवृत्ति होती है। अच्छा, अनुप्रास में समान वर्णों या समान व्यंजनों की आवृत्ति होती है, जैसे चारु चंद की चलचल किरणें, तो उसमें चा चा की आवृत्ति होगी, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है, ये बिल्कुल सही, सही सुमेलित है। और अगला है श्लेष, एक शब्द के दो या दो से अधिक अर्थ निकलते हैं, तो श्लेष में एक शब्द के दो अर्थ निकलते हैं, जैसे जैसे मोती मानुष चून वाला एक था ना, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, और पानी गए ना उबरे मोती मानुष चून। तो यहाँ पर पानी के तीन अर्थ है ना, एक जो है इज्जत है, एक चूने के लिए है। तो इसी प्रकार श्लेष का मतलब क्या है कि दो या दो से अधिक अर्थ चिपके होते हैं। और उत्प्रेक्षा का मतलब भी होता है उपमेय में उपमान की संभावना या कल्पना की जाती है। लेकिन और ऑप्शन डी जो है साथियों, संदेह, जहां उपमान में उपमेय का संदेह होता है, इसमें यही चीज गलत दे रखा है, यहाँ उपमेय में उपमान का होगा, ये अगर आगे पीछे करके लिखा गया है तो इस प्रकार ये सुमेलित नहीं है। इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक, परिभाषा तो इसकी सही, अगर उपमेय में उपमान की संभावना संदेह प्रकट किया जाता है, संभावना तो उत्प्रेक्षा में होता है, जब उपमेय में उपमान की संदेह प्रकट किया जाता है तो वहां पर संदेह अलंकार होता है। जैसे सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, कि सारी ही की नारी है कि सारी की ही नारी है, तो इसमें संदेह प्रकट हो गया ना, तो यह संदेह अलंकार का एक उदाहरण है। ठीक, अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से जिनका जन्म अंडे से होता हो को व्यक्त करने वाला कौन सा एक है? जिसका जन्म अंडे से होता है उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है पक्षी, ऑप्शन बी है अंडाणु, ऑप्शन सी है अंडज, ऑप्शन डी है अंत्यज। तो अंडज का मतलब क्या होगा? ये जा का मतलब जन्म होगा और अंड मतलब अंडा होता है। तो अंडे से जन्म लेने वाले को क्या कहते हैं? अंडज कहते हैं साथियों। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। और अंडे से जन्म लेने वाले, ये जो पक्षी है, पक्षी अंडा से जन्म लेता है तो ये इसका समानार्थी हो जाएगा, ठीक। लेकिन जैसे द्विज का, द्विज का समानार्थी होता है, द्विज का दांत होता है, पक्षी होता है और क्या होता है, एक ब्राह्मण होता है। द्विज का हम आपको लिख के बता दें, द्विज का अनेकार्थी क्या होगा? ब्राह्मण होगा, ब्राह्मण, और क्या होगा? दांत होगा, और एक होगा पक्षी। ये द्विज के अनेकार्थी शब्द है और जिसका जन्म अंडे से होता है उसको अंडज कहते हैं। ऑप्शन सी इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न साथियों, लोग भूल गए हैं, लोग भूल गए हैं पर साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाले कवि हैं। लोग भूल गए हैं इस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्होंने प्राप्त किया है। ये कौन से लेखक हैं या कवि हैं? ऑप्शन ए है गिरिजा कुमार माथुर, ऑप्शन बी है रघुवीर सहाय, ऑप्शन सी है मित्रों कुंवर नारायण, ऑप्शन डी है त्रिलोचन। तो लोग भूल गए हैं ये किसकी कृति है? ये रघुवीर सहाय की है और इसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। क्या मिला है? साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है साथियों। तो ऑप्शन बी इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, मोक्ष प्राप्त, मोक्ष प्राप्त शब्द का समास विग्रह करने पर कौन सी विभक्ति मिलती है? तो मोक्ष प्राप्त का मतलब जब इसको समास विग्रह करेंगे तो इसका होगा मोक्ष को प्राप्त। क्या होगा? पेन क्यों नहीं चल रही भाई, नेट नहीं चल रहा है क्या? मोक्ष को, अरे क्या हो गया, मोक्ष को प्राप्त होगा, मोक्ष, मोक्ष को प्राप्त, मोक्ष प्राप्त मतलब मोक्ष को प्राप्त। तो इसमें यही विभक्ति पूछा गया साथियों, कौन सी विभक्ति होगी? ये को होगी, ठीक। तो ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें समास कैसा होगा? अब विभक्ति वाला समास कौन सा होता है साथियों? ये तत्पुरुष होता है, तत्पुरुष। विभक्ति वाला समास, इसको ऐसे याद कर लीजिए, विभक्ति वाला समास तत्पुरुष समास, ठीक। तो ऑप्शन डी इसमें सही हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है, जिसने गुलाबी कमीज पहनी है, रिक्त स्थान है, उसका नाम, उस <laughs> वो तो हम बता ही दिए पहले आपको इसी में, चलिए ठीक है। जिसने गुलाबी कमीज पहनी है, इसमें क्या हो जाएगा? उसका, जिसने गुलाबी कमीज पहनी है उसका नाम श्याम है। जिसने गुलाबी कमीज पहनी है उसका नाम क्या है? श्याम है। ठीक, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, चाबुक निबंध संग्रह के रचनाकार हैं। चाबुक निबंध के निबंध किसकी रचना है ये? ऑप्शन ए है प्रेमचंद, ऑप्शन बी है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन सी है सूर्यकांत त्रिपाठी, ऑप्शन डी है महादेवी वर्मा। तो महादेवी वर्मा का क्या है? नीरजा, निहार, रश्मि, गिल्लू, ये सब है। ठीक, और चाबुक किसकी है ये? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की है। किसकी है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। इनकी रचनाएं ऐसे ऐसे एक से एक है, लीली, चतुरी, चमार, ये सब ऐसे इनकी रचनाएं थोड़ा भयानक भयानक नाम की होती हैं। तो ऐसे थोड़ा बहुत ऐसे कर सकते हैं कि कुछ भयानक टाइप का आ जाए तो समझ लीजिए, अगर ये है तो इनको आप अगर ना आता हो तो तुक्का उक्का लगा सकते हैं। वैसे तुक्का मत लगाया करिए, गलत ही होता है ज्यादातर। अगला प्रश्न है साथियों, गंगा मैया उपन्यास के लेखक हैं। गंगा मैया एक उपन्यास है, इसके लेखक कौन है? ऑप्शन ए है नागार्जुन, ऑप्शन बी है भैरव प्रसाद गुप्त, ऑप्शन सी है राही मासूम रजा, ये राही है, राही मासूम रजा, ऑप्शन डी है अब्दुल बिस्मिल्लाह। तो गंगा मैया उपन्यास के रचनाकार है भैरव प्रसाद गुप्त। कौन है मित्रों? ये भैरव प्रसाद गुप्त है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है साथियों, तुलसीकृत शब्द का समास विग्रह करने का कारक की कौन सी विभक्ति मिलती है? तो तुलसीकृत मतलब तुलसी द्वारा कृत, तुलसीकृत का जब विग्रह करेंगे तो हो जाएगा तुलसी द्वारा कृत, तुलसी द्वारा कृत या रचित। तो इसमें विभक्ति क्या हो जाएगी? द्वारा हो जाएगी। और ये किस ऑप्शन में दिया गया है? ऑप्शन ए में दिया गया है, तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। और फिर विभक्ति वाला समास कौन सा है? तत्पुरुष समास है, तत्पुरुष समास। इसमें क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। ठीक, अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में अमृत का अनेकार्थी शब्द है। इसमें से अनेकार्थी शब्द नहीं है, इसमें अमृत का अनेकार्थी शब्द कौन सा नहीं होगा? तो अमृत का अनेकार्थी क्या होता है? सोना होता है, पारा होता है, दूध होता है, अम, और अमी तो और दूध होता है। ठीक, इसमें क्या नहीं होगा? मोती जो है यही अमृत का अनेकार्थी शब्द नहीं होगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है साथियों, भाव विलास और रस विलास कृति के लेखक हैं। भाव विलास और रस विलास कृति के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है मित्रों भूषण, ऑप्शन बी है मतिराम, ऑप्शन सी है पद्माकर, ऑप्शन डी है देव। तो भाव विलास और रस विलास के रचनाकार कौन है साथियों? ये देव जी हैं। इनका पूरा नाम जानते हैं क्या है? इनका पूरा नाम है देवदत्त। देवदत्त, देव का पूरा नाम क्या है? देवदत्त। और इनकी रचना क्या है? भाव विलास और रस विलास। तो देव जो है, देव में विलास विलास लगा के याद कर लीजिएगा, भाव विलास रस विलास। देव में दोनों विलास होते हैं, रस विलास और भाव विलास। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। तो मित्रों प्रश्न इतने ही थे और चैनल को आप सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने मित्रों के साथ शेयर करिएगा। और सबसे आपको बधाई देना चाहते हैं मित्रों, आज हमारे परिवार के एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं, तो इसके लिए आपको ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएं। आप ऐसे ही परिवार को बढ़ाते रहेंगे तो आपको और अच्छे से कंटेंट भी मिलेगा और, और भी विषयों के अध्यापक अभी आपके लिए हम लेकर आएंगे, तो आप साथ बनाए रखिएगा, इससे ही हम उम्मीद करते हैं। तो ठीक है मित्रों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय हिंदी।